Hello everyone, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन नाइन्थ और टेंथ क्लास के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक में, इस वीडियो में आपको एक चार्ट दिखा दिया जाएगा, चार्ट शो किया जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो आप उसे नोट करके रख सकते हैं। अगर आप उसे नोट कर लेते हैं या अच्छे से समझ लेते हैं तो आप प्रीपोजिशन में कहीं भी अटकने वाले नहीं हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो प्रीपोजिशन की मिस्टेक्स करते हैं और वहीं पर आपके जो नंबर है वो कट जाते हैं। तो अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपकी प्रीपोजिशन होने वाली है बिल्कुल क्लियर। आपका कोई भी सेंटेंस, सेंटेंस के अंदर जो आप प्रीपोजिशन यूज़ करते हैं वो बिल्कुल गलत होने वाली नहीं है। और हाँ, जैसा कि अब आप सभी जानते हैं कि नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के हम लिटरेचर, पोएट्री और सप्लीमेंट्री के पूरे चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं। वैसे ही हम ग्रामर के सारे टॉपिक नाइन, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के पूरे क्लियर कर रहे हैं। अगर आप नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक किसी भी क्लास के स्टूडेंट हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हों तो आप कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना टॉपिक। सबसे पहला टॉपिक है हमारी definition of preposition. Definition means क्या होता है? डेफिनेशन मीन्स होता है परिभाषा। तो इंग्लिश में हम सबसे पहले इसकी डेफिनेशन को पढ़ेंगे। A preposition is a word used before noun और प्रोनाउन। ठीक है, जो प्रीपोजिशन है एक ऐसा शब्द है जो नाउन या प्रोनाउन से पहले प्रयोग किया जाता है। To show its relation with the other words of the sentence is called preposition. तो यहाँ पर बताया गया है कि ये क्यों यूज किया जाता है, to show the show its relation, मतलब प्रीपोजिशन का मतलब जो नाउन का है वो रिलेशन बताने के लिए किससे, दूसरे शब्द से एक सेंटेंस में, उसे हम प्रीपोजिशन कहते हैं। ठीक, ये होता है आपका प्रीपोजिशन। देखिए प्रीपोजिशन जो है इसमें प्री का अर्थ होता है पहले और पोजीशन का अर्थ है स्थान। ठीक, बहुत ही आसान है। बताया जा रहा है कि ये दो शब्दों से मिलकर बना है, किन किन से, प्री से और पोजीशन से। तो प्री का मतलब क्या होता है, पहले, और पोजीशन का मतलब होता है स्थान। तो हम इस तरह से कह सकते हैं कि प्रीपोजिशन ऐसा शब्द है जो नाउन और प्रोनाउन से पहले प्रयोग होता है और उनका संबंध अन्य शब्दों के साथ बताता है। बहुत ही सिंपल है इसकी डेफिनेशन, आपने हिंदी और इंग्लिश दोनों में समझ ली है। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं।
एग्जाम्पल नंबर वन है the book is on the table. तो ऑन क्या है? प्रीपोजिशन है। तो यहाँ पर बुक और टेबल के बारे में बताया जा रहा है बुक कैसे रिलेटेड है, कहाँ पर है, ऑन मतलब पर, ठीक है। राम गोइंग टू स्कूल, आपने देखा कि टू क्या है, प्रीपोजिशन है। The boy is behind his mother, other शब्द है, ये हमारा नाउन है, तो यहाँ पर इन दोनों का रिलेशन बताया जा रहा है। The cat is under a under under the table, तो यहाँ जो अंडर वर्ड है वो यहाँ पर नाउन के नाउन को बता रहा है कि वो दूसरे शब्द से कैसे रिलेटेड है। देखिए जो ऊपर वाक्य दिए गए हैं उनमें ऑन, टू, बिहाइंड, अंडर का प्रयोग the table, the school, sorry school, his mother और द टेबल, ठीक है, नाउन और प्रोनाउन से पहले हुआ है। आपने देखा कि नाउन है हमारा टेबल, स्कूल हमारा टेब स्कूल जो है वो है हमारा noun, his mother noun, table हमारा फिर से नाउन, ठीक है। तो इनसे पहले यूज हुआ है किसका, प्रीपोजिशन का, जो अन्य शब्दों यानी कि the book, Ram, the boy, the cat से संबंध बताता है, ठीक है। तो ये जो ऑन, टू, बिहाइंड, अंडर ये वर्ड हैं, मैं यहाँ पर ऊपर आपको बता चुकी हूँ, ये सब क्या कहलाएंगे, प्रीपोजिशन कहलाएंगे। तो अब आपको समझ में आ गई होगी प्रीपोजिशन की डेफिनेशन, तो कि प्रीपोजिशन क्या होता है, वो कहाँ पर यूज़ किए जाते हैं। नाउन और प्रोनाउन से पहले हम प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं। तो उनकी पोजीशन आपको पता चल गई है, नाउन और प्रोनाउन से पहले आते हैं, बहुत ही आसान है। ओके, अब देखते हैं, अब तक हमने देखा कि प्रीपोजिशन किसे कहते हैं, जान लिया हमने प्रीपोजिशन क्या है। अब हम देखेंगे कि प्रीपोजिशन का प्रयोग कब, कहाँ, कब का मतलब टाइम, कहाँ का मतलब प्लेस और कैसे करेंगे। अब हम इसको बहुत अच्छे तरीके से जानेंगे कि किस तरह से हम प्रीपोजिशन का यूज़ कब, कहाँ और कैसे करते हैं। ठीक, देखिए प्रीपोजिशन किसे कहते हैं, यूज़ ऑफ प्रीपोजिशन, ये सब हम हिंदी में जानने वाले हैं। ठीक, एट का प्रयोग कब किया जाता है, यूज़ ऑफ एट। ठीक है, तो एट क्या है हमारा, आपको पता चला कि एट है प्रीपोजिशन। तो एट का प्रयोग छोटे स्थान के नाम से पहले में के अर्थ में किया जाता है, यानी कि एट का अर्थ क्या है, में है, जो कहाँ पर यूज होता है, जो छोटे स्थान है उनसे पहले यूज होता है। ठीक है, एग्जाम्पल देख लेते हैं, तो चलते हैं नीचे। देखिए एट का प्रयोग समय को अभिव्यक्त करने के लिए पर या में के अर्थ में होता है। ठीक है, हमने पढ़ा कि एट का यूज़ छोटे स्थान के लिए भी होता है, जिसका अर्थ में के लिए होता है। ठीक है, फिर हमने पढ़ा कि एट का प्रयोग पर और मे के अर्थ में होता है, यानी कि पर के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं और मे के लिए भी इसका हम यूज़ करते हैं। तो देखते हैं हम कैसे इसको पढ़ते हैं। यहाँ से आपका एक सेंटेंस मिस हो गया है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है माई ब्रदर लिव एट, किसी भी गांव का नाम यहाँ पर दे रखा है, जैसे कि रामपुर दे देते हैं या कुछ भी। तो छोटा विलेज है, एक गांव है, तो इसके लिए हमने एट का यूज़ किया है। अब आगे देख लेते हैं, दूसरा यूज़ बताया है यहाँ पर एट का। एट का प्रयोग समय को अभिव्यक्त करने के लिए, यानी कि अगर समय को अभिव्यक्त करेंगे यहाँ पर हम पर उसकी हिंदी देखेंगे और में देखेंगे। यहाँ पर फिर से हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए, he will teach at ten o'clock. ठीक है, तो समय के लिए यूज हुआ है यहाँ पर। I shall reach there at five A M, यहाँ पर भी समय के लिए कहा जा रहा है कि मैं पहुँच जाऊँगा कब, दस बजे। ठीक है, तो पर के लिए यूज हो रहा है। आपने देखा यहाँ पर he came at six o'clock, तो समय के लिए हम यहाँ पर एट का यूज कर रहे हैं। देखिए नंबर थ्री पर हम देखेंगे कि एट का यूज़ कैसे हो रहा है। अभी आपने पढ़ा कि एट का यूज़, हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। एट का यूज़ हमने किया किसी छोटे गांव या छोटे कस्बे या छोटे शहर के लिए। ठीक है, फिर हमने एट का यूज़ किया टाइम के लिए, जिसका अर्थ पर और में हो सकता है। ठीक, फिर नंबर थ्री पर हम यूज़ कर रहे हैं एट का। इसमें बताया गया है समय सूचक शब्दों से पहले लगाया जाता है। ठीक है, समय सूचक जो हमें समय बताते हैं। ठीक, यहाँ पर देखते हैं जैसे कि at night, at noon, at down, at afternoon, at midnight. Okay, clear हो गया होगा। अब देखते हैं नंबर फोर, एट का प्रयोग कीमत, दर, चाल की दर को अभिव्यक्त करने वाले शब्दों से पहले होता है। बहुत आसान है, बहुत ही आसान, बिल्कुल ध्यान से पढ़ेंगे, एग्जाम्पल देखेंगे। Milk sales at rupees two twenty two a litre, यहाँ पर रेट बताया गया, आपको बताया कि कीमत के लिए। He got that book at rupees fifty, price के लिए देखिए यहाँ पर यूज किया जा रहा है। ठीक है, आपको बताया कीमत के लिए, दर के लिए, चाल की दर के लिए हम एट का यूज करते हैं, तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे। नंबर फाइव, बहुत सारे रूल हैं, बहुत ही ध्यान से पढ़ेंगे, बहुत सारे रूल भले ही हैं लेकिन बहुत ही आसान है। ठीक, देखते हैं नंबर फाइव, एट का प्रयोग अस्थायी कार्य को अभिव्यक्त करने के लिए किया जाता है। अस्थायी कार्य को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल से समझेंगे। देखिए, ही is at work, तो कोई स्थायी वर्क नहीं है, तो कहा गया है he is at work, at का यूज हुआ है। ही इज वर्किंग नाउ, यानी कि वो अब काम कर रहा है। Okay, she is at play, यहाँ पर बताया गया है, यहाँ पर भी हमने एट का यूज किया है। शी इज प्लेइंग नाउ, यानी कि वो अब खेल रहा है। ऐसी सिचुएशन में हम यहाँ पर एट का यूज करेंगे अस्थायी वर्क के लिए। अब देखते हैं नंबर सिक्स, एट का प्रयोग एज यानी कि उम्र, स्टेज यानी कि चरण को अभिव्यक्त करने के, करने वाले शब्दों से पहले किया जाता है। ठीक है, तो एट का प्रयोग एज के लिए और स्टेज के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। My grandmother died at the age of hundred. Clear हो गया होगा। एट का प्रयोग निम्न शब्दों से पहले भी होता है। बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, नोट करना चाहते हैं तो आप नोट भी कर सकते हैं। देखिए, at home, at the station, if it is a small station, ठीक है, at a pretty, at page fifty, at school, at college, at university, at the bridge, at the platform, at the top, at the concert, at the bus stop, at lecture, at a match, at the bottom, at a conference, at the airport, at this moment, at this hour, at Christmas. इतने सारे वर्ड्स जो हैं आपको बता दिए गए हैं। अगर आप इन सभी को याद कर लेंगे तो आपकी मिस्टेक होने का तो कोई सवाल ही नहीं है, बहुत ही क्लियर हो जाएगा। ठीक है, इनको पढ़ने से पहले हम एक चार्ट देख लेते हैं। देखिए, ये एक चार्ट है, यहाँ पर एग्जाम्पल भी बताए गए हैं कि प्रीपोजिशन का यूज़। देखिए, जैसा कि मैंने अभी एट के बारे में आपको बताया है, exact time, meal time, parts of the day, age, ऐसा ही बिल्कुल बताया। At three P M, at dinner, at sundown, at twenty, at age twenty one. तो बिल्कुल आसान है। इसी तरह मैं आपको सारा जो चार्ट है वो शो कर देती हूँ। अगर आप इसे अपनी कॉपी में नोट डाउन करके रखना चाहते हैं तो बहुत अच्छा होगा। आपको प्रीपोजिशन को बार-बार रिपीट नहीं करना पड़ेगा, बार-बार आपको डिटेल में नहीं पढ़ना होगा, क्योंकि आप इस चार्ट से बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। आप यहाँ पर देखेंगे कि बाई का यूज़ है, किस तरह से बाई का यूज़ किया जा रहा है।
ठीक है, देखिए टाइम के लिए यहाँ पर भी यूज़ हुआ है, लेकिन a limit in a time, ठीक है, ध्यान रखेंगे ये सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में यहाँ पर भी बताया गया है। तो धीरे धीरे हम इस चार्ट को देख लेते हैं। एगो का यूज़ हुआ है, आफ्टर, बिफोर, ड्यूरिंग, फॉर, सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई गई हैं। आगे देखते हैं, देखिए पास्ट हम यूज़ करते हैं ना, टेलिंग द टाइम, हम यहाँ पर पास्ट का यूज़ देखेंगे, सिंस का यूज़ देखेंगे, थ्रू आउट, टू, अनटिल। वहाँ पर हम जो हम दूस पूरी डिटेल में पढ़ रहे हैं वहाँ पर हम कंपैरिजन करके भी देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पूरा डिटेल में बताया गया है। शोइंग प्लेस, जैसा मैं आपको एट का यूज़ बता, बता चुकी हूँ अभी, कहा गया है at the airport, at the ceremony, तो यहाँ पर पूरा बताया गया है। एन ऑब्जेक्ट्स सेटल्स पोजीशन और position after it has moved, यानी कि मूव्ड होने के बाद भी। तो यहाँ पर देखिए एट का यूज़, फिर से बाई का यूज़ दिया गया है। इस तरह से आप पूरे चार्ट को नोट डाउन कर सकते हैं, बहुत ही आसान है, इसको समझना आपके लिए बहुत ही इजी हो जाएगा। यस, तो यहाँ पर आउट ऑफ का यूज़ देख रहे हैं आप लास्ट में, ऑन का यूज़ देख रहे हैं, ऑफ का यूज़ देख रहे हैं। तो ये सारी जो है प्रीपोजिशन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो आप इनको, ये पूरा चार्ट आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करके रख सकते हैं, तो आपकी प्रीपोजिशन कभी भी गलत नहीं होने वाली है। तो चलते हैं हम वापस। तो देखिए यहाँ पर हम एट का यूज़ कम्प्लीटली कर चुके हैं, ठीक है। अब हम पढ़ने वाले हैं इनका प्रयोग कब किया जाता है, ठीक है। यूज़ ऑफ इन देख लेते हैं। अभी हमने पढ़ा कि एट का यूज़ कहाँ पर करते हैं हम, छोटे गांव, कस्बों, शहर के लिए। अब यहीं पर इसका जस्ट अपोजिट है कि इनका प्रयोग कब किया जाता है। इनका प्रयोग बड़े स्थान जैसे देश, शहर, महादेश, राज्य और महानगर के लिए यूज़ किया जाता है। इनके नाम से पहले हम इनका यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं। वी लिव इन ऑस्ट्रेलिया, देश का नाम है। इंडिया इज इन एशिया, महादेश का नाम है। मोहन लिव्ड इन केरला, ये एक राज्य का नाम है। My friend lives in Patna, देखिए यहाँ पर शहर का नाम दिया गया है, तो इनके साथ हम यूज़ करते हैं इनका। अगर इसकी जगह आ जाता है एक छोटे से गांव का नाम, आप अपने ही गांव का नाम सपोज कर सकते हैं, तो उस सिचुएशन में हम यूज़ करेंगे एट का। सिंपल ही समझ आ गया होगा आपको कि एट का यूज़ कैसे करना है हमें और इनका यूज़ कैसे करना है। अब देखते हैं रूल नंबर टू, जहाँ पर हम इनका यूज़ करते हैं। इनका प्रयोग स्थायी कार्य के लिए, अभी आपने पढ़ा कि एट का यूज़ हम अस्थायी कार्य के लिए करते हैं, ठीक, और इनका यूज़ करते हैं हम स्थायी कार्य के लिए। बहुत ही आसान है, दोनों में कंपैरिजन भी हम यहाँ पर करें। एग्जाम्पल देखते हैं। His father is in the police, ठीक है, बिल्कुल स्थायी है, ये तो है नहीं कि जैसे अभी ऊपर बताया गया है कि वो खेल रहा है, थोड़ी देर बाद हो सकता है कि नहीं भी खेले, तो बताया गया है कि वो पुलिस में है, ठीक। He is in the education, Ram is in the politics, ठीक। तो यहाँ पर ये जो कार्य हैं ये बिल्कुल स्थायी हैं। फिर नंबर थ्री पर बताया गया है कि इनका प्रयोग अवधि, समय सूचक शब्दों से पहले होता है, ठीक। एट का यूज भी हो रहा था, लेकिन अब देख लेते हैं कि इनके बीच क्या डिफरेंस है। इन जनवरी, ठीक, यहाँ पे कहा गया है कि मंथ से पहले, महीनों के नाम से पहले हम इनका यूज़ करते हैं, एट का यूज़ नहीं करेंगे। समय के लिए वहाँ पर हमने एट का यूज़ किया था। In February, in this month, in this week, ठीक है, इन अ वीक। ऋतु के नाम से पहले, यानी कि जो मौसम होते हैं उनके नाम से पहले, in this season, in the summer, in the winter and in the spring, ठीक है। बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान, समझ आ रहा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है और आपका टॉपिक क्लियर हो रहा है तो एक लाइक जरूर करें। तो बढ़ते हैं हम आगे। सालों के नाम से पहले, यानी कि जो ईयर्स होते हैं उनके नाम से पहले कोई पर्टिकुलर ईयर दिया गया है तो हम का क्या यूज़ करने वाले हैं यहाँ पर, इनका। In 1999, in the year of 1942। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो ईयर्स है उनसे पहले हम यूज़ कर रहे हैं इनका। ओके, अब यहाँ पर देखते हैं हम उम्र नाम से पहले, जैसे कि अभी हम उम्र के लिए ऊपर भी यूज़ कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर इन द विक्टोरियन एज, ठीक है, इन द एलिजाबेथन एज, यानी कि एक लंबा पीरियड है यहाँ पर, ठीक, उस एज का, किसी पर्टिकुलर पर्सन की एज नहीं है यहाँ पर। अगर पर्टिकुलर इंडिविजुअल पर्सन की एज के बारे में कहा जाए तो वहाँ पर हम एट का यूज़ करने वाले हैं। देखिए आगे देखते हैं कि इनका प्रयोग हम कहाँ कहाँ पर करते हैं। ए एन कार, ठीक है, टैक्सी, जीप से पहले यहाँ पर हम इनका प्रयोग करते हैं, ठीक है। कब? जब ए एन दिया गया हो, उसके साथ कार, टैक्सी, जीप एक्सेट्रा दिया गया हो, तब हम ऐसी जगह पर इनका यूज़ करते हैं। ऐसे ऐसे सेंटेंसेस में देख लेते हैं। He goes to college in a car, he went to school in a jeep, he goes to office in a taxi.
तो यहाँ पर हमने चार तरीके से इनका यूज़ पढ़ लिया है। एक क्विक रिवीजन देख लेते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। देखिए, बड़े शहर, महा, महादेश, राज्य, महानगर, देश के लिए, देश के नाम से पहले हम इनका यूज़ करते हैं। इनका यूज़ स्थायी वर्ग को अभिव्यक्त करने के लिए होता है। इनका प्रयोग हम करते हैं समय या अवधि समय सूचक शब्दों से पहले, मंथ से पहले हम, सीज़न से पहले हम इनका यूज़ करते हैं, ईयर्स से पहले हम इनका यूज़ करते हैं, कुछ उम्र है जिनसे पहले हम इनका यूज़ करते हैं। नंबर फोर पे पढ़ा हमने कि ए के साथ कार, टैक्सी, जीप एक्सेट्रा कुछ दिया गया है तब भी हम इनका यूज़ करते हैं। अब आ जाते हैं नंबर फाइव पर। इनका प्रयोग possessive adjective plus car, taxi, jeep से पहले होता है, ठीक है। ओके, तो आपको पता चल गया है कि पॉजेसिव एडजेक्टिव से पहले हम इनका यूज़ करते हैं। जैसे कि यहाँ पर पोजेशन शो हो रहा है his, okay, she goes to school in her jeep, यानी कि पोजेशन यहाँ पर दिखाया जा रहा है एडजेक्टिव, ठीक है। तो यहाँ पर हम यूज़ करते हैं इनका। तो आगे बढ़ते हैं, नंबर सिक्स है, इनका प्रयोग निम्नलिखित शब्दों से पहले में या के अंदर के अर्थ में होता है। कि इनका मीनिंग क्या होता है, में होता है या के होता है, ठीक है। देख लेते हैं, देखते हैं in the world, in a newspaper, in a queue, in a city, in the sky, in a street, in a village, in the house, in a letter, in the room, in hospital, इन सब के साथ भी हम इनका यूज़ करते हैं। बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। थोड़ा एग्जाम्पल और देख लेते हैं। We live in the world, तो यहाँ पर मे के अर्थ में यहाँ पर इनका यूज़ हो रहा है। He is in the room, तो यहाँ पर भी हम इसका अर्थ में निकाल रहे हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं हम ऑन का यूज़, कि ऑन का यूज़ कब किया जाता है, ठीक है। बहुत बहुत ही आसान है, लेकिन आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आपको आगे के टॉपिक समझ में नहीं आने वाले हैं कि कहाँ पर हम कौन सी प्रीपोजिशन यूज़ करने वाले हैं। तो पूरा देखना है वीडियो को और अच्छे से देखना है, अच्छे से समझना भी है। ऑन का प्रयोग स्थान स्पर्श, स्थान स्पर्श का मतलब है छूना, ठीक है, के भाव को व्यक्त करने के लिए पर, यहाँ पर इसका मीनिंग होता है पर के स्थान में के अर्थ में होता है। देखिए एग्जाम्पल देख लेते हैं। There are two books on the table, तो टेबल पर कहा जा रहा है कि दो बुक हैं, टेबल पर दो बुक हैं, ठीक है। तो इसकी हिंदी मीनिंग क्या हो, निकल कर आ गया पर। He is standing on the roof, वह कहाँ खड़ा है, छत पर खड़ा है, ठीक है।
यहाँ पे खड़ा रहा है नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर पोजीशन शो हो रही है, इसलिए यहाँ पर खड़ा हुआ है या फिर खड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम प्रीपोजिशन को पढ़ते हैं, दूसरे टॉपिक को अलग कर देते हैं, खड़ा है खड़ा हुआ है उसको छोड़ते हैं। तो हमने यहाँ पर पर देखा इसका Hindi meaning. Okay, he he was going to school on motorcycle, तो यहाँ पर भी हम इसका मीनिंग पर देख रहे हैं, ठीक है। ऑन का प्रयोग को पर के अर्थ में समय को सूचित करता है, ठीक है। तो कैसे सूचित करता है वो देख लेते हैं। को पर, ठीक है, तो क्या कहा, ऑन मंडे यानी कि मंडे को, ठीक है, ऑन ट्यूसडे, ट्यूसडे को, ऑन मंडे इवनिंग, ठीक है। तो यहाँ पर को के लिए हम ऑन का यूज़ कर रहे हैं। बहुत आसान है, समझ में आ रहा होगा, लेकिन ये सब आपको याद करने की ज़रूरत है। आगे देखते हैं, ऑन का प्रयोग a an the plus bus train, यानी कि यहाँ पर हम आर्टिकल का यूज़ करेंगे और उसके बाद हम बस या ट्रेन, एरोप्लेन, शिप एक्सेट्रा का यूज़ कर रहे हैं, तो हम ऑन का यूज़ यहाँ पर करने वाले हैं। जैसे कि he was on a bus, he he was on a train, he was on a plane, ठीक है। हालांकि वो उसके अंदर है, लेकिन हम यहाँ पर उनका यूज़ करते हैं। कैसी सिचुएशन में, जब ए एन दा दिया गया हो, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखते हैं, on a N plus cycle या स्कूटर, ठीक है। दोनों ही चीज़ें आपको देखनी है कि ऑन का यूज़ हमें कब करना है साइकिल और स्कूटर के साथ, जब यहाँ पर ए और एन दिया गया हो, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल दिए गए हैं, he was on a cycle, she goes to market on a scooter, ठीक इस तरह से हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। उनका आगे कहा गया है ऑन का प्रयोग possessive adjective plus cycle motorcycle, यहाँ पर भी जैसे हमने ऊपर कार, जीप एक्सेट्रा का एग्जाम्पल देखा है, बिल्कुल वैसा ही है। हमने यहाँ पर थिंग ही तो चेंज कर दी है, बाइक कर दी है, मोटरसाइकिल कर दी है, साइकिल कर दी है, रूल बिल्कुल वही रहेगा आपका, ठीक है। देखते हैं, she goes to market on her scooter, on का प्रयोग foot, a horse, horse, horse bag, a camel, मतलब इनके साथ भी हम ऑन का प्रयोग करते हैं। ये आप अच्छे से पढ़ लेंगे। आगे देखते हैं, इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं कि किस तरह से यूज़ करने वाले हैं हम इनको। ही वॉक्स ऑन फुट, ठीक है, फुट पर तो नहीं चलता, लेकिन हम यहाँ पर ऑन का यूज़ करते हैं। He was riding on a horse, ठीक है।
पोजेसिव के लिए। आगे देखते हैं, ओन का प्रयोग के विषय संबंध के अर्थ में प्रयोग होता है। अब इसका हिंदी मीनिंग क्या होता है, के विषय या के संबंध में, ठीक है। देख लेते हैं, this this is a book on, on का मतलब यहाँ पे विषय बताया जा रहा है, ऑन English Grammar, ठीक है। संबंध बताया जा रहा है कि किससे है, English Grammar से है। This book is on Kabir Das, ठीक है, ये कबीर दास के विषय में है ये बुक, ठीक, समझ आ गया होगा। आगे देखते हैं, ओन का प्रयोग आधिकारिक रूप से सदस्य होने के होने के भाव को अभिव्यक्त करने के लिए किया जाता है, आधिकारिक रूप से, ठीक है, ऑफिसर। आगे देखते हैं, he is on the staff of the SSB, ठीक, he is on the staff of SSB. देखिए आधिकारिक रूप से सदस्य होने के, यानी कि किसी भी फ्रेम का ऑफिसर होने के, आप इस तरह से समझ सकते हैं, बहुत आसानी से आप समझ लेंगे। जैसे कि she is on the committee, ठीक है। आगे देखते हैं, ओन का प्रयोग कुछ फ्रेजेस में भी होता है। फ्रेजेस आपको बता दी जाएंगी, वैसे बता रखी है मैंने आपको, अच्छे से समझा रखी है। जब हमने सेंटेंस और फ्रेज वाली वीडियो देखी थी उसमें आपको बताया था कि फ्रेजेस क्या होती हैं और सेंटेंसेस क्या होते हैं। तो देखते हैं, ओन का प्रयोग निम्न शब्दों से पहले भी किया जाता है। यहाँ पर देखते हैं, On television, on a diet, on demand, on a cold day. ये आप सभी अपने आप से अच्छे से पढ़ लेंगे। अगर नोट करना चाहते हैं तो आप नोट भी कर सकते हैं। अब देखते हैं हम ऑफ का प्रयोग कब किया जाता है। आपकी वीडियो जो है लेंथ ही होने वाली है, बट बहुत ही इंफॉर्मेशनल है, बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपका, ठीक है। देखिए ऑफ का प्रयोग कब किया जाता है बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, कोई जल्दी और हड़बड़ी में समझने की ज़रूरत नहीं है। धीरे धीरे हम हर एक चीज़ को पढ़ते चलेंगे, कंपैरिजन भी करते चलेंगे। देखिए ऑफ का प्रयोग का, की, के के अर्थ में संबंध या अधिकार, यानी कि या तो संबंधित है या उसका अधिकार है, के भाव को अभिव्यक्त करने के लिए किया जाता है। तो चलिए अब पढ़ने वाले हैं हम ऑफ का यूज़। ऑफ का यूज़ कब किया जाता है, ठीक है, थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं। ऑफ का प्रयोग का, की, के, यानी कि ऑफ का अर्थ यहाँ पर होता है का, की, के, ठीक है, संबंध या अधिकार के भाव को अभिव्यक्त करने के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, ठीक है। Ram is the son of Dasharath, तो राम दशरथ का बेटा है, तो आ गया इसका हिंदी मीनिंग का, ठीक है। This is the leg of table, ये लेग किसका का है, टेबल का, ठीक है।
समझ में आ रहा होगा। ऑफ का प्रयोग से के अर्थ में कारण के भाव को अभिव्यक्त करने के लिए किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर ऑफ का हिंदी मीनिंग, अब अभी आपने यहाँ पर का देखा, अभी आप यहाँ पर से देखेंगे, अलग अलग मीनिंग होते हैं प्रीपोजिशन में, बहुत तरीके से इनका यूज किया जाता है। तो देखते हैं, he died of fever, he died of malaria. तो देखिए हमने कहा कि यहाँ पर इसका हिंदी मीनिंग क्या है, से, कि वह बुखार से मर गया, वह मलेरिया से मर गया। तो हिंदी मीनिंग क्या निकल कर आता है, से। तो यहाँ पर यूज करते हैं हम ऑफ का। आगे देखते हैं, I am fond of music, तो मुझे संगीत से शौक है या मुझे संगीत का शौक है, दोनों ही आ जाता है। आगे देखते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर कहा गया है, नोट दिया गया है, किसी व्यक्ति की मृत्यु बीमारी, भूख प्यास, दुख, शर्म के कारण होती है अगर मृत्यु, तो ऑफ प्रीपोजिशन का प्रयोग होता है, न कि फ्रॉम विथ बाई का। ठीक है, यहाँ पर अगर ये सिचुएशन हमारे पास है तो हम यहाँ पर ऑफ का यूज़ करेंगे, यहाँ पर हम यूज़ फ्रॉम विद बाई का नहीं करेंगे। ठीक है, बीमारी के कारण मृत्यु हो रही है तो हमने ऑफ का यूज़ किया है। देखिए अब यहाँ पर कुछ और भी सिचुएशंस दी गई हैं। यदि किसी व्यक्ति की मृत्यु घाव, over eating, over drinking, food poisoning के कारण होती है तो डाई से पहले हम फ्रॉम प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं। ये तो बड़ी मतलब विचित्र बात है, कहीं पर हम ऑफ यूज़ कर रहे हैं, कहीं पर हम फ्रॉम यूज़ कर रहे हैं, लेकिन हमें याद करना है और हम याद कर लेंगे, बहुत बड़ी बात नहीं है। तो चलो धीरे धीरे याद कर लेते हैं, समझ लेते हैं। ठीक है, तो कहा जा रहा है कि वाउंड के कारण, ओवर ईटिंग के कारण, ओवर ड्रिंकिंग के कारण, फूड पॉइजनिंग के कारण अगर मृत्यु हो जाती है तो हम कौन सी प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं, फ्रॉम का। यहाँ पर हमें ऑफ विद बाई फॉर का यूज़ नहीं करना है। जैसे कि she died from food poisoning, तो हमने यहाँ पर क्या किया, फूड पॉइजनिंग के साथ हमने फ्रॉम का यूज़ किया, जिसका हिंदी मीनिंग भी क्या है, से। ओके, आगे देखते हैं, यदि किसी व्यक्ति की मृत्यु आत्महत्या, हिंसा के कारण होती है तो डाई के बाद बाई प्रीपोजिशन का यूज हम करते हैं। बिल्कुल आसान है, ठीक है, कर लेते हैं, देखते हैं कैसे करते हैं। यहाँ पर हमें ऑफ विद फोर का यूज नहीं करना है। जैसे कि he died by violence, she died by suicide. ठीक है, तो आत्महत्या की है या किसी हिंसा के कारण हुई है तो हम यहाँ पर यूज करेंगे बाई का। देखिए कुछ और एग्जाम्पल है यहाँ पर, soldier, soldier died for his country, she died for her belief. तो यहाँ पर हमने यूज किया है फॉर का। <clears throat> आगे देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर ऐसी सिचुएशन नहीं थी। आगे कहा जा रहा है, यदि किसी व्यक्ति की मृत्यु युद्ध के मैदान में बिस्तर पर होती है तो डाई के बाद हम इन प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं, ठीक है। मरने की भी अलग अलग सिचुएशन दी गई है और अलग अलग प्रीपोजिशन का यूज़ हमें यहाँ पर करना है, बट ध्यान रखना है कि कहाँ पे क्या यूज़ करना है। यही छोटी छोटी बातें आपके क्वेश्चन पेपर में टू से लेकर फोर मार्क्स तक की आती हैं, जिन्हें हमें समझना बहुत ज़रूरी है। He died in battle, तो आपने देखा कि युद्ध मैदान में मर गया। She died in his bed, अपने बिस्तर में मर गई, तो यहाँ पर इसका हिंदी मीनिंग में होता है। ओके, आगे देखते हैं। ऑफ का प्रयोग में के अर्थ में भी होता है, यानी कि ऑफ का मीनिंग में भी होता है। जैसे कि Sohan is in the confident of his success, तो यहाँ पर हमने ऑफ का यूज़ किया है। नीचे हिंदी भी बताई गई है, सोहन को अपनी सफलता में विश्वास है, ठीक है। तो मे के लिए हमने यहाँ पर यूज़ किया है ऑफ का। आगे देखते हैं, my brother in law is weak of, ठीक, देखिए मेरा साला ब्रदर इन लॉ समझदारी में कमजोर है, अंडरस्टैंडिंग में हो गया है। My brother in law is weak of understanding, तो यहाँ पर हमने मे के लिए ऑफ का यूज़ किया है। ऑफ का प्रयोग में से के अर्थ में भी होता है, जैसे कि अब है is one of my friends, अब है मेरे मित्रों में से एक है, तो में से के लिए हमने क्या यूज़ किया है, ऑफ यूज़ किया है। आगे देखते हैं, ऑफ का प्रयोग के बारे में, यानी कि इसका मीनिंग हिंदी मीनिंग के बारे में, के विषय में भी हो सकता है। देखिए के संबंध में अर्थ जो है इनका आता है। देख लेते हैं example, she has heard of that incident, ठीक, तो क्या है इसकी हिंदी में, हिंदी मीनिंग इसका क्या है, वह उस दुर्घटना के बारे में सुनी है, या उसने उस दुर्घटना के बारे में, तो के बारे में क्या आ गया, हमारा ऑफ का मीनिंग आ गया है, ठीक है। Do you know of me, क्या तुम मेरे बारे में जानते हो। प्रीपोजिशन पढ़ने से पता है एक और प्रॉफिट होता है, आपकी जो लैंग्वेज है, वे ऑफ टॉकिंग है, वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होता है, ठीक है। कहीं भी हम आगे चलकर या किसी ऐसे पर्सन से बात करते हैं जिसे इंग्लिश का बहुत एक्सपीरियंस है, तो हम जो है पूरे कॉन्फिडेंट रहते हैं, क्योंकि हमें पता है कि हमें कौन से प्रीपोजिशन का यूज़ करना है। तो चलिए आगे देखते हैं। ऑफ का प्रयोग सोर्सेस भाव को व्यक्त करने के लिए भी किया जाता है। कैसे, she comes of a poor family, ठीक है, पुअर फैमिली से आती है, यानी कि शॉर्ट बताया गया है यहाँ पर। This table is made of wood, ठीक है, this house is made of brick.
आगे पढ़ते हैं। टू का प्रयोग कब किया जाता है? टू टू का प्रयोग कब किया जाता है? टू का प्रयोग की ओर की ओर के लिए यूज होता है। देखिए कैसे होता है। He was going to market, मतलब मार्केट की तरफ, मार्केट की ओर जा रही है, ठीक है, जा रही थी, जा रहा था, sorry. He was going to market, वह मार्केट की तरफ जा रहा था, तो की ओर जा रहा था, मार्केट की ओर जा रहा था। तो यहाँ पर टू का मीनिंग क्या है? की ओर। She is going to Patna, वह पटना की ओर जा रही थी, यहाँ पे डायरेक्शन है। आगे देखते हैं, the postman delivers the letter from door to door, ठीक, यहाँ पर भी हमने टू का यूज किया है। आगे देखते हैं, टू का प्रयोग पर के प्रति अर्थ में भी होता है। देखिए टू, टू का मीनिंग क्या बताया? पर। He was invited to tea, वह चाय पर इनवाइट थी, ठीक है, वह चाय पर इनवाइट था, sorry. Her mother invited me to dinner, उसकी माँ ने मुझे डिनर पर इनवाइट किया। He must be careful of his duty, तो टू का यूज हम यहाँ पर पर के लिए कर रहे हैं। आगे देखते हैं, टू का प्रयोग को, से, तुलना, पास। यहाँ पर बहुत सारी चीजें दी गई हैं टू के लिए, को, से, तुलना या फिर पास के लिए भी होता है। देख लेते हैं, the landlord gave money to all, कहा गया है जमींदार ने सभी को पैसे दिए, तो को के लिए हमने यूज किया है यहाँ पर टू का। He said to me, यहाँ पर टू, उसने मुझसे कहा, से आ जाता है। Okay, he was junior to all his friends, वो अपने मित्रों में सबसे छोटे थे, ठीक है। तो यहाँ पर किया जा रहा है कंपैरिजन, तो कंपैरिजन के लिए भी हम यहाँ पर टू का यूज करते हैं। कंपैरिजन मीन्स तुलना, ठीक है। ही केम टू मी, मेरे पास आया, ठीक है, यहाँ पर पास के लिए यूज हो रहा है। My uncle came to see me, ठीक है, मेरे चाचा मुझे देखने के लिए आए, ठीक है, तो के लिए, तो आपने देखा कि से, से के लिए यूज हो रहा है, के लिए यूज हो रहा है, टू के लिए यूज हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी दे दी जाएंगी टू के यूज़ में, वहाँ से आपको इन सबको यूज़ करना है। आगे देख लेते हैं बिटवीन एंड अमंग।
बिटवीन एंड अमंग को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये बहुत ज़्यादा इसका यूज़ जो है होता है सेंटेंसेस में, और हमें देखना है कि बिटवीन हमें कहाँ यूज़ करना है और अमंग हमें कहाँ पर यूज़ करना है। ओके, तो कहा जा रहा है बिटवीन एंड अमंग, इन दोनों का अर्थ बीच में होता है। बीच में मतलब दो लोगों के बीच में, दस लोगों के बीच में, ऐसे बीच में होता है में होता है, परंतु इन दोनों का प्रयोग अलग-अलग स्थान पर किया जाता है। कैसे? देखिए, बिटवीन का प्रयोग उस अवस्था में किया जाता है जब दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं के बीच की कोई बात हो। ठीक है, देखते हैं एग्जाम्पल कैसे। Ram was sitting between Sita and Karan. तो यहाँ पर दो व्यक्ति दिए गए हैं तो इनके बीच की बात हो रही है, तो यहाँ पर हमने यूज किया बिटवीन, दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं के लिए। आगे देखते हैं, देखिए जो झगड़ा हो रहा है वो किसके बीच हो रहा है, इसलिए हमने बिटवीन का यूज किया आई एंड मोहन, तो दो के लिए हमने यूज किया है बिटवीन का। देखिए, distribute this money between Mohan and Sohan, यहाँ पर भी मोहन और सोहन दो हैं, तो यहाँ पर हमने यूज किया है बिटवीन का। अब अमंग देख लेते हैं। अमंग अमाउंट का प्रयोग, यहाँ पे अमंग है नॉट अमाउंट, का प्रयोग दो या दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के बीच में किया जाता है। यहाँ पर दो वर्ड ये मिस प्रिंट है, कोई बात नहीं, मैं आपको बता देती हूँ। तो कहा जा रहा है कि अमंग का प्रयोग दो या दो से अधिक व्यक्तियों या दो से अधिक वस्तुओं के बीच में किया जाता है। तो देख लेते हैं किस तरह से करते हैं। The leaders gave speeches among the people. तो पीपल क्या है, बहुत सारे हैं, उनके बीच की बात हो रही है। आगे देखते हैं, distribute sweets among the children. तो यहाँ पर दो नहीं है, दो से अधिक ही है, पीपल भी और चिल्ड्रन भी, कोई नाम नहीं दिए गए हैं। Distribute the mangoes among the all family member, यानी कि दो से अधिक फैमिली मेंबर हैं उनके बीच मैंगो को डिस्ट्रीब्यूट करने की बात कही जा रही है। तो I hope अमंग और बिटवीन का डिफरेंस आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, किस तरह से हमें इनका यूज़ करना है। अब देख लेते हैं विद का यूज़ किस तरह से करते हैं। विद का आपको मीनिंग पता है क्या है, साथ होता है। तो यहाँ पर हम यंत्र, साधन, उपकरण, लेख पत्र साथ के अर्थ में इसका यूज़ हम करते हैं। देखिए तो ये क्या है हमारा यंत्र है, ठीक। तो कहा गया है he cut vegetable with knife, she is going to market, यहाँ पर साथ, साथ के लिए यहाँ पर यूज हो रहा है। She is going to market with her parents, अपने पेरेंट्स के साथ। He is playing badminton with his father, तो यहाँ पर भी हम इसे साथ के लिए यूज कर रहे हैं। आगे देखते हैं, नोट, विद का प्रयोग उस अवस्था में भी किया जाता है जब हम किसी व्यक्ति या वस्तु से जुड़े हों। ठीक है, कैसे जुड़े हों? You write with pen. ठीक है, कब कब लिख सकते हैं हम पेन को? जब हम उससे जुड़ें तब हम पेन के साथ लिख सकते हैं। तो इस अवस्था में भी हम विद का यूज करते हैं। अब आगे देख लेते हैं फ्रॉम। एक ही वर्ड के बहुत सारे यूज हैं, कहाँ कहाँ पर इन्हें किस किस तरह से यूज करना है, बहुत ही माइंड में सेट करने की ज़रूरत है। फ्रॉम, जब किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान से अलग हो, ठीक है, जब हम किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान से अलग होते हैं, देखिए किस तरह से तो इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे कि अभिजीत केम लखनऊ फ्रॉम कानपुर, ठीक है, जो अभिजीत है वो एक व्यक्ति है, ये इस स्थान से और इस स्थान से अलग हो रहा है, तो हमने यूज किया है फ्रॉम का। ठीक है, the leaves fall from the trees, जो पत्तियाँ हैं वो किससे दूर हो रही हैं? ट्रीज से दूर हो रही हैं, तो हमने यहाँ पर यूज किया है अलग हो रही है मतलब, तो हमने यहाँ पर यूज किया है फ्रॉम का। समझ में आ गया होगा, जब कोई चीज किसी दूसरी चीज से हटकर कहीं और पहुँच जाए, ठीक है, या अलग हो, तब हम फ्रॉम का यूज करते हैं। देखिए अपॉन का प्रयोग कब किया जाता है? ठीक, अपॉन का अर्थ ऊपर या पर होता है। ठीक है, दो मीनिंग होते हैं इसके, ऊपर या पर। इसका प्रयोग गतिशीलता को दर्शाने के लिए किया जाता है, गतिशीलता। ठीक है, जैसे कि the aeroplane is upon our roof, तो इस तरह या अपॉन ट्री, तो यानी कि गतिशीलता दिखाई जा रही है, वो गति में है। यहाँ पर एग्जाम्पल में से, तो ठीक है, तो आप समझ पा रहे हैं कि जैसे कि बर्ड फ्लाई कर रही है, तो यहाँ पर हम अपॉन का यूज करेंगे। ठीक है, आगे देखते हैं इनटू का प्रयोग कब किया जाता है। इनटू, इसका प्रयोग भी गतिशीलता की अवस्था को दर्शाने के लिए किया जाता है, परंतु यह किसी के अंदर के भाव के लिए होता है, इनके अंदर के लिए हम इसे यूज करते हैं, प्रॉपर मीनिंग इसका अंदर होता है। ठीक है, देख लेते हैं कैसे हम इसे यूज करेंगे। He jumped into the well, तो कुएँ के अंदर की बात हुई ना। ठीक है, Mohan came into the room, कमरे के अंदर। Okay, the snake went into the hole creeping, यहाँ पर भी अंदर की बात हो रही है। समझ में आ गया होगा इनटू का यूज जब किसी दूसरी आ, मतलब जैसे वेल है उसके बिल्कुल बीच में अंदर चला जाए तब। आगे देखते हैं नॉट अवस्था परिवर्तन हेतु भी, यानी कि अवस्था परिवर्तन के लिए, पोजीशन चेंज के लिए भी हम इनटू का प्रयोग करते हैं। किस तरह से? ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, यानी कि पोजीशन चेंज हो रही है, अवस्था चेंज हो रही है। Translate into Hindi, he change his into beggar, किसमें बदल गया? बैगर में, अवस्था बदल गई है उसकी, ठीक है। अब देखते हैं आफ्टर एंड बिहाइंड, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आफ्टर और बिहाइंड को भी आप बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। आफ्टर एंड बिहाइंड, इन दोनों का अर्थ होता है पीछे, ठीक है। आफ्टर मीन्स भी पीछे होता है और बिहाइंड मीन्स भी पीछे होता है, परंतु दोनों का प्रयोग अलग-अलग अवस्था में किया जाता है। कैसे किया जाता है? आफ्टर, आफ्टर का अर्थ बाद में, परंतु पीछे पर, सॉरी, आफ्टर का अर्थ बाद में होता है अथवा पीछे, परंतु यह स्थान को नहीं दर्शाता है। आई बात समझ में? ये स्थान को नहीं दर्शाता है। जैसे कि the cat is running after the rat, ठीक है। तो यहाँ पर हमें स्थान का नहीं पता चल रहा है, बस ये पता चल रहा है कि उसका पीछा कर रही है। फिर देखते हैं बिहाइंड, बिहाइंड जो है स्थान को बताता है। कैसे बताता है? Well sorry wall is behind me, तो स्थान बताया गया कि मेरे पीछे, ऐसे आपको स्थान का पोजीशन का पता चल जाता है। अब देखते हैं बिसाइड और बिसाइड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। बिसाइड और बिसाइड्स भी जरूर आता है एग्जाम में। तो देखते हैं बिसाइड और बिसाइड्स का प्रयोग कब किया जाता है, ठीक है। बिसाइड का मतलब होता है बगल में, बगल में मतलब बिल्कुल पास में, समीप या बाहर, इसका अर्थ होता है। क्या क्या होता है? बगल में, पास में, समीप या बाहर के लिए, ठीक। एग्जाम्पल पढ़ेंगे तो समझ लेंगे। Go and sit beside your father, यानी कि अपने फादर के बगल में बैठ जाओ, बगल मतलब बिल्कुल साथ में, ठीक। The child was sitting beside the mother, जो बच्चा है वो बिल्कुल अपनी माँ के पास बैठा हुआ है, माँ के बिल्कुल नज़दीक बैठा हुआ है, समीप का मतलब है नज़दीक, पास में, ठीक है। अब यहाँ पर बिसाइड का आपको पता चल गया, बिसाइड्स बस एक एस लग जाने से मीनिंग चेंज हो जाता है। बिसाइड्स का प्रयोग अतिरिक्त के अलावा के अर्थ में होता है, ठीक है। देख लेते हैं, beside the Ramayana I have the Gita, मतलब रामायण के अलावा मेरे पास क्या है, गीता है। Beside Hindi I know English, मतलब हिंदी के अलावा मैं क्या जानता हूँ, इंग्लिश जानता हूँ। ओके, अबव का प्रयोग ऊपर के, मतलब अबव का प्रयोग, अबव का यूज ऊपर के लिए होता है, बहुत हार्ड लैंग्वेज में थोड़ा बताया गया है। बस सीधी सी बात यहाँ पर है कि अबव का प्रयोग ऊपर के अर्थ में होता है। ठीक, देखते हैं कैसे। The aeroplane is flying above the cloud. ठीक, किसके ऊपर से उड़ रहा है? क्लाउड के ऊपर से। अबव का प्रयोग संख्या या मात्रा में अधिक के अर्थ में होता है। ठीक, यानी कि संख्या और मात्रा के लिए भी यहाँ पर अबव का यूज किया जाता है। कैसे? There are fifty student in the class. यहाँ पर ये एग्जाम्पल ठीक नहीं है। There are there are fifty there are above fifty students in the class. यहाँ पर हम अबव का यूज कर सकते हैं। There are above fifty students in the class. तो यहाँ पर पचास से अधिक स्टूडेंट हैं, के ऊपर स्टूडेंट हैं के लिए हम यहाँ पर संख्या और मात्रा के लिए इसका यूज हम कर सकते हैं। देखिए, ओवर का प्रयोग कब किया जाता है? ओवर का प्रयोग स्पर्श करते हुए, स्पर्श नहीं करते हुए दोनों के अर्थ में होता है। कैसे देखते हैं। The plane is flying over the town. तो यहाँ पर टच नहीं हो रहा है, स्पर्श का मतलब टच। वैसे आपको इंग्लिश में ज़्यादा समझ में आता है तो हम बता देते हैं, इंग्लिश हिंदी से इंग्लिश बता रहे हैं। तो the plane is flying over the town. देखिए, ओवर का प्रयोग एक छोर से दूसरे छोर या आर पार के अर्थ में भी होता है। ठीक है, कैसे होता है देख लेते हैं। There is a bridge over या अक्रॉस द रिवर, यानी कि एक छोर से दूसरे छोर पर जा रहा है। ठीक, ओवर या अक्रॉस। तो मैंने यहाँ पर जितनी भी इम्पोर्टेंट प्रीपोजिशन आपके एग्जाम्स में आने वाली हैं, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, मोस्टली आप यूज़ करते हैं, वो मैंने सभी आपको यहाँ पर बता दी गई हैं। साथ ही साथ बता दी हैं, साथ ही साथ मैंने आपको एक चार्ट भी दिखाया है यहाँ पर वीडियो में, जिसे आप नोट डाउन करके रख सकते हैं। वैसे तो ये सारे रूल्स हैं, आपको सभी को अच्छे से पढ़ना समझना होता है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में इनका यूज़ होता है। एग्ज़ाम के साथ साथ हम जो डेली लैंग्वेज बोलते हैं या हम इंग्लिश ट्रांसलेटर ट्रांसलेशन सीखते हैं, तो वहाँ पर भी हमें प्रीपोजिशन का यूज़ करना होता है। हर एक सेंटेंस में हमें बोलने के लिए प्रीपोजिशन का यूज़ करना ही होता है। प्रीपोजिशन का अर्थ भी आपने समझ लिया है, इसकी डेफिनेशन को आपने अच्छे से समझ लिया है, किस किस तरह से कौन कौन से वर्ड जो प्रीपोजिशन होते हैं, हम कहाँ पर कैसे समय के लिए किस तरह से हम इनका यूज़ करते हैं, वो सारी चीज़ें आपने वीडियो के माध्यम से समझ ली है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।